हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का आप सभी के पसंद यूट्यूब चैनल Rai Educational में। बेसिक शिक्षा विभाग अपडेट में बहुत इंपॉर्टेंट अपडेट पर बातचीत करेंगे, जिसमें उनहत्तर हज़ार भर्ती से संबंधित सबसे महत्वपूर्ण दो अपडेटों पर चर्चा करेंगे। उनहत्तर हज़ार भर्ती में रिक्त पदों की गणना कैसे करनी है, निदेशालय से अपडेट दे दी जा चुकी है सभी बी एस को। आप भी बहुत इंपॉर्टेंट तरीके देख लीजिए। मैं कमेंट देखता हूँ लोगों के, काफ़ी ज़्यादा निराश हो जाते हैं कि सर रिक्त पदों पर बात ही नहीं हो रही है। हर समय सारी चीज़ें रिक्त पदों पर ही चल रही हैं। रिक्त पदों पर काउंसलिंग जल्द होने की सूचना आप लोगों को मैं यहाँ पर दिखाऊंगा। कल देर रात में एक आदेश जारी किया गया है, उस पर बातचीत करेंगे। उनहत्तर हज़ार भर्ती में नवनियुक्त शिक्षकों का वेतन और सत्यापन आदेश भी उसी में संलग्न किया गया है। और अलग से मैंने कल जो आप लोगों से बात की थी लास्ट की वीडियो में कल रात में कि महानिदेशक ने सभी जिलों के बीएसएस को आदेश दिया है वेतन सत्यापन, स्कूल में क्या-क्या भौतिक सुविधाएं हैं, नहीं हुई हैं, हुई हैं, क्या-क्या काम हुए हैं, उन सभी चीज़ों पर। तो इस पर तो हमने बात की थी, लेकिन उसके बाद तत्काल फिर से देर रात में दिए दो बड़ी अपडेट आपको देखने को मिली। तो चलिए सभी अपडेट को क्लियरिफाई कर लेते हैं, वीडियो शुरू करते हैं। तो मित्रों, कल देर रात में ये जारी किया गया और इसमें बहुत इंपॉर्टेंट तरीके से आप लोगों को बता दूं, शिक्षा निदेशक बेसिक उत्तर प्रदेश निशान लखनऊ के द्वारा ये जारी किया गया। उसके पहले महानिदेशक स्कूली शिक्षा ने जारी किया था, जो मैंने आप लोगों को कल देर रात में अपडेट दे दी थी वीडियो के फॉर्म में लगभग नौ बजे के आसपास। उसके बाद ये जारी हुआ कि दिनांक छः मई को सैंतीस जनपद एवं सात मई को जो अड़तीस जनपद की वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग संपन्न कराई गई। ठीक है, अब अपर मुख्य सचिव बेसिक शिक्षा शासन महोदया की अध्यक्षता में उनहत्तर सहायक अध्यापक भर्ती प्रक्रिया एवं अंतर जनपदीय स्थानांतरण प्रक्रिया के बिंदुओं पर समीक्षा की गई, जिसमें निम्नलिखित अधिकारी विजय किरण आनंद जी थे, सर्वेंद्र विक्रम सिंह थे, प्रताप सिंह बघेल थे, समस्त जिला बेसिक शिक्षा अधिकारी या प्रतिनिधि उन्होंने प्रतिभाग किया गया था। तो समीक्षा के बाद निम्न निम्नलिखित बिंदुओं पर वहाँ पर बात की गई है। और जो लोग ये परेशान थे कि रिक्त पदों पर बात हुई है कि नहीं हुई है, सबसे पहला पॉइंट ही रिक्त पद है। मैंने आप लोगों को बहुत अच्छे से बोला था कि जो समीक्षा बैठक होगी, जो जिसके बारे में सात तारीख के लगभग आप लोगों ने देखा होगा, हम लोगों ने अपडेट दी थी, तो उसमें सबसे प्रमुख पॉइंट ही पहला है कि उनहत्तर हज़ार सहायक अध्यापक भर्ती प्रक्रिया में रिक्त पदों के संबंध में है। अब सोच लीजिए, काउंसलिंग हो के रहेगी, इस बात को एकदम निश्चिंत रहिए, परेशान होने की तनिक भी आवश्यकता नहीं है आपको, है ना। इसमें क्या कहा गया ये भी देख लीजिए कि उनहत्तर हज़ार सहायक अध्यापक भर्ती प्रक्रिया के अंतर्गत जनपद में स्वीकृत पद के सापेक्ष कुल चयनित शिक्षकों एवं नियुक्ति के पश्चात काउंसलिंग में अनुपस्थित एवं शासन द्वारा निर्गत शासनादेश जो है चार दिसंबर वाला, जिसमें संशोधन को लेकर है, तो उस शासनादेश से दिनांक पंद्रह जनवरी दो हज़ार इक्कीस जो शासनादेश था दिनांक 16 जनवरी 2021 महानिदेशक का जो पत्रांक था और 18 जनवरी 2021 एवं शासनादेश संख्या 5 मार्च 2021 के अनुपालन में जनपदीय चयन समिति द्वारा निरस्तीकरण के उपरांत श्रेणीवार, चाहे वो विशेष आरक्षण ही वाले क्यों ना हो, वास्तविक रिक्त पदों की संख्या परिषद द्वारा उपलब्ध कराए जाने, कराए गए प्रपत्र एवं एक्सेल सीट को अद्यावधि पूर्ण करते हुए प्राप्त कराया जाए। साथ ही इस आशय का प्रमाण पत्र भी निम्न प्रारूप पर जिला बेसिक शिक्षा अधिकारी द्वारा उपलब्ध कराया जाए। क्या है, देखिए इस तरीके का ही आपको देना है जो आपके बी एस एस देंगे आपके ज़िले के रिक्त पदों का विवरण कि प्रमाणित किया जाता है कि उनहत्तर सहायक अध्यापक भर्ती प्रक्रिया के अंतर्गत जनपद, जिस जनपद का नाम हो, उसमें टोटल कितने पद थे। यही मैं आप लोगों को लॉजिकली बात कह रहा था ना, देखिए यही आपके समक्ष आया है चीज़ें। मैं आपसे दो दिन पूर्व लगातार यही बात कह रहा था कि टोटल कितने पद हैं, आप खुद लिस्ट उठाइए और ऐसे देखिए और वहीं देखिए, मतलब जो आप लॉजिकली अगर बात करते हो तो वो चीज़ें आपको देखने को मिलती हैं शासन प्रशासन में। और आंख बंद कर कर इररिलेवेंट बात करो, बस वीडियो बोल देने से बना देने से नहीं होता है। आप लॉजिकली अगर बात करते हो, सोचते हो, समझते हो सारी चीज़ों को, तो आपके समक्ष शासन प्रशासन के कार्य में वो चीज़ दिखती है, तो आपको समझ में आता है कि नहीं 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 सर ने सही चीज़ें लॉजिकली बात की थी। तो आप भी सोचिए उन सब चीज़ों को, वो सारी चीज़ें होंगी, लेकिन बस शर्त इतनी ही कि आप लॉजिकल थिंक करते हो। तो मैंने क्या बोला था कि टोटल कितने पद थे वहाँ पे, काउंसलिंग कितनों ने कराई थी, कितनों ने काउंसलिंग छोड़ी थी, कितनों का निरस्त किया गया था और टोटल अब बचे कितने पद हैं। अगर वो डाटा एग्जैक्ट फिगर आपसे मिलता है तो यहाँ, अब देखिए यहाँ पर आपकी जितने लोग waiting list वाले कैंडिडेट हैं उनकी जिम्मेदारी बहुत ज़रूरी तरीके से बढ़ जाती है। क्यों? क्योंकि अगर आप लिस्ट में देखते हैं कि हमारे यहाँ तो पद हम मेरे कैलकुलेशन के हिसाब से मान लीजिए 200 पद बच रहे हैं और यहाँ पर इस प्रमाण पत्र में जो भेजा गया है वो तो यहाँ पर 180 या 170 या 190 दिखा रहे हैं, यहाँ पे इतने पदों का गैप क्यों आ रहा है? तो आप इस पर एकजुट होकर जाकर अपनी बात रख सकते हैं। तो अगर वैसा नहीं होगा तो वो स्पष्टीकरण देंगे कि ये लोग इतने थे और बाद में इनको मौका दिया गया है बी एस ए द्वारा, रीज़न कुछ भी हो सकता है, है ना। तो ये आपकी सतर्कता के ऊपर है। अगर आप सतर्क रहेंगे, अगर कोई भी झालम झाल कर रहा होगा या कोई भी ऐसे भ्रष्टाचारिता काम के अंतर्गत लिप्त होंगे या कोई भी विभाग इस, इस संबंध में होगा ऐसा, तो वो सचेत हो जाएंगे कि नहीं नहीं यहाँ के जो शिक्षक बंधु या अभ्यर्थी जो हैं वो ज़्यादा एक्टिव हैं और हम कुछ फर्जी काम करेंगे तो वो तत्काल प्रभाव से इस पर रोक लगाएंगे, ठीक है ना। तो ये आपकी जिम्मेदारी है और यही मैं बार बार बोल रहा था। तो यहाँ पर जनपद का नाम, कितने पद वहाँ पर उस भरने के लिए मिले थे उनहत्तर हज़ार में और कितने लास्ट रूप से चयनित हुए हैं और टोटल में से अभ्यर्थियों को नियुक्त प्रदान नियुक्ति पत्र जिनको दिया गया है संप्रति कुल अभ्यर्थी अनुपस्थित कितने हुए, कुल भर्ती के प्रकरण विसंगति जो शासनादेश के कारण निरस्त किया गया है तथा कोई प्रकरण निरस्तीकरण हेतु शेष नहीं है। इस प्रकार जनपद में कुल इतने पद रिक्त हैं। देखिए बहुत अच्छे तरीके से ये प्रोवाइड किया गया है ताकि सारी चीज़ें आपके समक्ष हो जाएं, है ना। तो ये आपकी जिम्मेदारी, मैं पहले से बोल दे रहा हूँ। waiting list के जितने कैंडिडेट है परेशान नहीं होना है, काम चल रहा है, बहुत अच्छे से चल रहा है। अगर नहीं चलता तो देर रात में क्यों ये पत्रांक जारी करना पड़ता इनको मीटिंग के बाद, तो लॉजिकली काम हो रहे हैं। बस प्रॉब्लम ये थी बीच में कि चुनाव आ गया था, है ना। तो अब आपकी एक्टिवनेस भी इस पर डिपेंड करती है। दूसरी बात, नवनियुक्त अध्यापक जितने उनके वेतन भुगतान के संबंध में यहाँ पर फिर से दिया गया है कि उनहत्तर हज़ार नवनियुक्त अध्यापकों का वेतन शत प्रतिशत भुगतान कराया जाए। हंड्रेड परसेंट जितना वेतन है सब आपको, सभी को, कोई भी अध्यापक बचे ना। इसके बाद है कि वेतन भुगतान की स्थिति कई जनपदों में संतोषजनक नहीं पाई गई है। परिषद द्वारा प्राप्त कराई गई गूगल शीट पर सूचना पूर्ण करते हुए परिषद को उपलब्ध कराया जाए, जिससे सत्यापन की कार्रवाई शीघ्र ही संबंधित विश्वविद्यालय, संस्था, बोर्ड से संपर्क समन्वय स्थापित कर पूर्ण कराया जा सके। अब सोचिए, वेतन भुगतान को लेकर भी लोग बहुत ज़्यादा एक्टिव हैं, अधिकारी बहुत ज़्यादा एक्टिव हैं। हालांकि अब चार से पाँच, छः छः सात महीने होने के बाद एक्टिवनेस दिखाई जा रही है। ये एक्टिवनेस स्टार्टिंग के फेज़ में दिखाई गई होती तो इतनी परेशानी का सबब ना बनती अध्यापकों के लिए, नवनियुक्त शिक्षकों के लिए इस आर्थिक संकट में। हालांकि देर आए दुरुस्त आए। शिक्षा निदेशक बेसिक उत्तर प्रदेश लखनऊ द्वारा शैक्षिक अभिलेखों के सत्यापन हेतु मंडलीय सहायक शिक्षा निदेशक बेसिक जिनके मंडल में बोर्ड संस्था विश्वविद्यालय अवस्थित है को प्रभारी अधिकारी के रूप में नामित किया जाए। साथ ही शैक्षिक अभिलेखों के सत्यापन हेतु संबंधित विश्वविद्यालय बोर्ड संस्था के लिए शासन स्तर से भी पत्र निर्गत किया जाए। ये बहुत इंपॉर्टेंट बात है और यहीं जब यहाँ पर मीटिंग में बातें की गई तभी अपर मुख्य सचिव रेणुका कुमार ने डायरेक्ट निदेशालय स्तर पर पैरवी की बात की थी बोर्ड संस्था विश्वविद्यालय से, ताकि जितनी हो सकता है सत्यापन का काम जितनी जल्दी हो सकता है पूर्ण हो जाए। यही रीज़न है और यही आपको देखने को मिल रहा है यहाँ पर, है ना। तो परेशान नहीं होना है, दोनों संबंधित चीज़ों पर बातचीत हो रही है। तीसरी बात है नवनियुक्त अध्यापकों की सेवा पुस्तिका व एलपीसी तैयार किया जाना। नवनियुक्त अध्यापकों की सेवा पुस्तिका और एलपीसी तैयार किए जाने की कार्रवाई तत्काल पूर्ण की जाए। अंतर जनपदी या म्यूचुअल ट्रांसफ़र जो जिले के बाहर जिन्होंने अभी किया था, लगभग तीन माह हो गए हैं जिनको, उनके अध्यापकों की सेवा पुस्तिका और एस एल वो भी तीन महीने से वो भी वेतन नहीं पा रहे हैं, उनको भी तकलीफ़ है, परेशानी है। जिला विशेष अधिकारी द्वारा अंतर्जनपदीय स्थानांतरण एवं पारस्परिक अंतर्जनपदीय स्थानांतरण प्रक्रिया के अंतर्गत जितने भी समस्त अध्यापक हैं उनके समस्त प्रकरणों का निस्तारण कर दिया जाए और जितने जल्दी हो सकता है एलपीसी और सेवा पुस्तिका शत प्रतिशत उनके स्थानांतरित जनपद में बारह मई तक प्रेषित करना सुनिश्चित करें। इसके अलावा भी कई महत्वपूर्ण चीज़ें इसमें आपकी हैं जो ट्रांसफर्ड शिक्षक हैं उनके संबंध में। तो मैं इसको आपको टेलीग्राम ग्रुप में अवेलेबल करा दूंगा, आप वहां से बहुत अच्छे से इसको पढ़ लीजिएगा। हालांकि मैंने सारा कुछ स्पष्ट कर दिया है। और अंत में है कि शिक्षकों के विवरण मानव संपदा पोर्टल पर आवधिक किए जाने के संबंध में है, यानी डिटेल आपका जो है वो आपके मानव संपदा पोर्टल में याद रखिएगा। मैं सबसे जितने भी नवनियुक्त अध्यापक हैं, बंधु हैं, उन सभी से निवेदन करूंगा कि आप अपने स्तर पर इस काम को पूर्ण करवाइए ताकि आपका भी कुछ एक्टिवनेस विभाग के समक्ष आए। बीआरसी संबंधित बीआरसी पर जिस ब्लॉक में हैं वहाँ पर आप किसी न किसी को जानते होंगे जो डाटा ऑपरेटर होंगे या जो कंप्यूटर पे बैठते होंगे, जो सारा डाटा फीडिंग वाला काम करते होंगे आपका, तो वहाँ पर अपने मानव संपदा आईडी पासवर्ड आपको मिल गया होगा, ठीक है। तो उसमें डिटेल जो भी चीज़ें बची हुई हैं आप व्यक्तिगत रूप पे कंसल्ट करिए, फ़ोन कॉल करिए उनसे और उनसे बातचीत करिए कि मेरा ये चीज़ बचा हुआ है, इसको जितनी जल्दी हो सकता है भर दीजिए, क्योंकि संबंधित सत्यापन का काम चल रहा है। और अगर आपका ऑनलाइन वेरिफिकेशन सारी चीज़ें अवेलेबल हैं, क्योंकि डॉक्यूमेंट भी आपने अपलोड कर दिया होगा मानव संपदा पे, तो उससे भी वेरीफाई हो जाए। और हाँ, अपनी सर्विस बुक अगर अपडेट नहीं है तो सर्विस बुक अपडेट करा लीजिएगा, जो जो चीज़ें बची होंगी, छूटी होंगी, वो सारी चीज़ें अपडेट करा लीजिएगा, है ना। तो आपको अपने स्तर पर यह काम ज़रूर करना है। और यही यहाँ पर लिखा गया है कि विद्यालयों में छात्र संख्या का अंकन शत प्रतिशत नहीं किया गया है, समस्त नवचयनित शिक्षकों का मानव संपदा पोर्टल पर रजिस्ट्रेशन तथा विद्यालय पदस्थापन का कार्य शत प्रतिशत पूर्ण नहीं किया गया है। तो यही रीज़न है, आप लोगों को इस पर अपने तरीके से ध्यान करना पड़ेगा, है ना। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट अपडेट रही है जो कल देर रात में जारी की गई थी, आप लोगों से बताना था मुझे। बाकी ये जो दूसरी अपडेट थी महानिदेशक द्वारा जो जारी की गई थी कल ही, और इसके बारे में मैंने कल नौ बजे के आसपास अपडेट दे दी थी कि शिक्षकों के संबंध में उनहत्तर हज़ार में जितने भी अभिलेखीय सत्यापन और वेतन संबंधी बातचीत और क्या-क्या चीज़ें हैं, सातों एजेंडा के ऊपर फिर से अट्ठारह तारीख को समीक्षा बैठक की जाएगी कि इन बीच में इसीलिए इतनी ढेर सारे चीज़ें जारी की जा रही हैं कि आपको एक हफ्ते से ज़्यादा का समय दिया गया तो आपने किया क्या है, उसकी समीक्षा अट्ठारह तारीख को होगी। तो उम्मीद है कि आप सभी एक्टिव होंगे और आप सभी की बेहतरी के लिए विभाग काम जरूर करेगा। Best of luck, thank you so much.